Students, now we are going to make pie chart in a SPSS software. Let's see how do we make pie chart in a SPSS software. Students, ये मेरे पास एक SPSS का डाटा सेट खुला हुआ है और इसमें मेरे पास डिफरेंट वेरिएबल्स हैं। ग्राफ बनाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो Pie Chart है ये हमेशा हम नॉमिनल वेरिएबल के लिए बनाते हैं। Pie Chart हम ऑर्डिनल या कंटिन्यूस लेवल के वेरिएबल के लिए नहीं बनाते क्योंकि वो मीनिंगलेस हो जाता है, क्योंकि उसमें Pie Chart में हम कोई रैंक ऑर्डर नहीं दिखा सकते और ना ही हम जो है कोई कंटिन्यूस इंटरवल्स का कोई मीन्स वगैरह निकाल सकते हैं Pie Chart में। इसलिए हम Pie Chart सिर्फ नॉमिनल वेरिएबल्स के लिए बनाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास university, discipline, gender, living area जो है वो एक तरह से नॉमिनल वेरिएबल है। तो हम ग्राफ्स में जाएंगे, ग्राफ में से लेगेसी डायलॉग को क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके पास Pie Chart की ऑप्शन आएगी। इसको आप क्लिक करेंगे तो डिफाइन को आप फिर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप जो है जेंडर का Pie Chart बनाना चाहते हैं तो define series by slices by gender में आपने इसको ले लिया। टाइटल्स में आप टाइटल्स लिख सकते हैं। ऑप्शंस में जो है ये आपका मीन अगर मिसिंग वैल्यू है तो वो वो भी आप बता सकते हैं, इसमें उसे कह सकते हैं, मगर क्योंकि हमारे पास इसमें मिसिंग वैल्यू कोई नहीं है इसलिए हम इसको सिंपली ओके करेंगे। तो ये आपके पास जो है Pie Chart बन गया है जेंडर की बेसिस पे मेल एंड फीमेल पॉपुलेशन का। तो अब ये आपके पास जो है Pie Chart बन के आया है, ये आपको दिखा रहा है कि मेजॉरिटी ऑफ डेटा जो है वो मेल का है और माइनॉरिटी डेटा जो फीमेल का है। आप इसको डबल क्लिक करके इसमें एडिट वगैरह कर सकते हैं चीज़ें, इसमें आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं इसके, और इसमें जो है चार्ट साइज़ चेंज कर सकते हैं। जैसे स्लाइस, ये देखें आपको जेंडर, स्टाइल कलर, ये स्टाइल आप कलर की बजाय पैटर्न कर लें तो ये पैटर्न आ गया। अगर आप इसकी बजाय डैश करना चाहते हैं तो ये डैशेस में आ गया। और अगर स्टाइल आप बॉर्डर कलर में लेना चाहते हैं तो ये बॉर्डर कलर में आ गया। और अगर आप सिंपली इसको कलर में रखना चाहते हैं तो ये आपके पास दोबारा से कलर आ गया। एलिमेंट टाइप हमारे पास पाए है, आप इसको जो है वो आ, क्योंकि ये नॉमिनल वेरिएबल है तो हम इसको सिर्फ पाए में ही रखेंगे। फिल एंड बॉर्डर में आप आ, जो है चेंज कर सकते हैं कलर्स वगैरह, जैसे अप्लाई करें तो ये आपका बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। तो ऐसे इसमें मल्टीपल ऑप्शंस हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से भी आप जैसे ये टाइटल इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको करके दिखाता हूँ, जेंडर ऑफ द रिस्पॉन्डेंट, तो ये आप इसको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके साथ आप जो है इसमें फुटनोट भी दे सकते हैं। लेजेंड अगर आप हाइड करना चाहते हैं तो वो भी आप हाइड कर सकते हैं। अगर आप इसको हाइड नहीं करना चाहते, शो करना चाहते हैं तो वो भी शो हो जाएंगे। कैटेगरीज हमारे पास दो हैं, मेल फीमेल, क्योंकि हमारे पास आ, जो है ये ठीक है कैटेगरीज वेरिएबल्स में काउंट एक्स एक्सिस पे है। तो ये इसमें और आपको अगर मैं दिखाऊं ऑप्शंस में, ये आपको title, foot note, hide legend का भी बता दिया। तो इसमें ये आप कॉपी चार्ट कर सकते हैं और इसको लेके जा सकते हैं आ, अपने वर्ड फाइल में। अगर आप इसको स्लाइस्ड दिखाना चाहते हैं तो ये एक्सप्लोर स्लाइड, तो यहाँ से ये आपका जो है इस ऑप्शन के थ्रू ये अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो ये आपको सेपरेट करके स्लाइसेस भी दिखा देगा। तो ये कुछ बेसिक फंक्शंस हैं जिससे आप अपने चार्ट को और इंटरैक्टिव बना सकते हैं।